दुरसल इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग द्वारा बाबरी मज़ित के प्रकरण में कलिक्ट्रेट पर धर्णा प्रदर्शन कर राजिपाल के नाम जिलाधिकारी को ग्यापन स्वापा गया इस दौरान डिप्टी सियम केश्व प्रसाद मौर के ट्विट पर मुस्लिम लीग के सदस ने जमकर निशाना साधा और कहा कि गुंडा तो कह सकता है कि मज़ित और मंदिर को तोड़ दूगा प्रदेश के डिप्टी सियम को सरकार चलाने की जिम्मेदारी के पत पर रहते हुए ऐसा नहीं कहना चाहिए वनना गुंडे और डिप्टी सियम में फर्क ही क्या रहे जाएगा उन्होंने काया कि डिप्टी सियम ने गुंडे का रूप धारन कर लिया है इसलिए मुस्लिम लीग ये मांग करती है कि डिप्टी सियम केशव प्रसाद मौर को ततकाल प्रभाव से बर्खास किया जाए और उन पर मुकदमा लिखा जाए अदेश दिया लेकिन कानून के खिलाफ दिया ये तो सब ये तो हरे कोई मानता है कि सुप्रीम कोड ने जो आदेश दिया वो खानून के खिलाफ है सुप्रीम कोड का केशव प्रसाद मौर गिया मैं वही कहता हूँ कि इन से बड़ा आतंक वाजी कोई नहीं है कि डिप्टी सियम होने के बाद ये ओत लेते हैं कि हम सम्विधान के अनुसार काम करेंगे और वही आदमी जिस पर सम्विधान की सुरक्षा की जिम्मेदारी है कानून की सुरक्षा की जिम्मेदारी है वो अगर इस तरह के गुंडा गर्दी का मजाहरा करें मैं गुंडा गर्दी कहूंगा कि वो ये कहे, स्रक चलता है, गुंडा तो कह सकता है, कि साब ये मस्जिद में तोड़ दूँआ और इसकी जगे मंदिर बनाऊँगा, लेकिन एक डिप्टी सीम, रेंक आदमी, जिसके उपर सरकार को चलाने की दिम्मेदारी है, कानून के हिसाब से, सम्मिधान के हिसाब से, वो अगर इस तरह की बात करता है, तो मैं यहां साब सफाई के साथ मुस्लिम लीक की तरफ कहा दे रहे हैं, उससे बड़ा अधंकवादी हिंदुस्तान के अंदर नहीं है, उसको फॉरण सस्पेंट किया जाए, उसके खिरफतार किया जाए, उसके खिलाब मुक्दमा कायम क अर उसर में उसरे देशिमें